और अब हमारा अनुरोध है माननीय पंचायती राज राज्य मंत्री Shri Kapil Moreshwar Patil जी आपसे कि कृपया आज के इस पावन अवसर पर अपने उद्गार प्रकट करें।
भूमि सम्मान के इस प्रोग्राम के अवसर पर उपस्थित महामहिम राष्ट्रपति महोदया जी, हमारे वरिष्ठ मंत्री श्री फग्गन सिंह कुलस्ते जी, सचिव श्री अजय तिर्की जी, भूमि सम्मान में सम्मानित सभी अधिकारीगण, साथियों, पत्रकार मित्रों, सबसे पहले जिनको सम्मानित किया और जिनको सम्मानित होना है उन सभी को मैं बहुत बहुत बधाई देता हूं। महामहिम राष्ट्रपति जी की सरकार हमारे देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi जी के नेतृत्व में और हमारे मंत्री आदरणीय Giriraj Singh जी के मार्गदर्शन में आज का ये राष्ट्रीय आयोजन भारत में भू प्रबंधन, सुशासन तथा देश के राजस्व प्रशासन को सुदृढ़ बनाने के लिए ये आयोजन हुआ है। मैं हमारे मंत्रालय के सभी अधिकारीगण इनको बधाई देता हूं कि देश में पहली बार इस तरह का भूमि सम्मान का प्रोग्राम आप लोगों ने आयोजित किया, इसलिए बहुत बहुत बधाई आपको देता हूं। मैं हमेशा कहता हूं कि शिक्षा हमें अंगूठे से स्वाक्षरी तक ले आई और टेक्नोलॉजी हमें स्वाक्षरी से अंगूठे तक ले आई। उंगली उठे तो बदनामी होती है, अंगूठा उठे तो तारीफ होती है, और अंगूठे से अगर उंगली मिल जाए तो लाजवाब होता है।
टेक्नोलॉजी का अंगूठा तो हम लोगों ने आपको दिया है, अभी आपके उंगली को जोड़ना है। आप ये उंगली को जोड़ के लाजवाब काम करेंगे तो आज जो 68 लोगों का सम्मान यहाँ पे हो रहा है, हमारे देश में 750 जिले हैं, उसमें से 504 जिलों ने अपना काम शुरू किया है। मैं दावे के साथ कहता हूं कि प्रधानमंत्री हमेशा कहते हैं 140 करोड़ हम देशवासी हैं, एक कदम हम लोग आगे चलेंगे तो देश 140 करोड़ कदम आगे चलता है। हमारे मंत्रालय ने टेक्नोलॉजी दे के एक कदम आगे बढ़ाया है। आप अगर एक कदम अभी आगे बढ़ाओगे तो हम 10 कदम आगे बढ़ के आपको सहयोग देंगे। लैंड रिकॉर्ड को डिजिटल किया गया, नक्शे को डिजिटल किया गया, फिर इन दोनों को लिंक किया और दोनों को लिंक करके रजिस्टर ऑफिस को भी उससे जोड़ दिया, रेवेन्यू ऑफिस को भी उससे जोड़ दिया। आगे चल के लैंड रिकॉर्ड को बैंक से जोड़ने का भी संकल्प हमारे मंत्रालय का है, ना बल्कि बैंक से, कोर्ट से भी इसको जोड़ा जाएगा। तो ये सारा जब कार्यान्वित होगा तो देश में निश्चित तौर पर इस क्षेत्र में क्रांति होगी, ऐसा मैं कहूंगा तो गलत नहीं होगा। क्योंकि इसके कुछ एग्जाम्पल है। मैं हमेशा कहता हूं कि मेरे यहाँ पे एक आदमी मेरे पास आ गया, उसने कहा कि मेरे साथ चीटिंग हुआ है। मैंने कहा क्या हुआ? तो आपके पड़ोस के गांव का एक सरपंच है, उसने मुझे एक सर्वे नंबर का, आपके यहाँ क्या बोलते हैं मुझे पता नहीं, हमारे महाराष्ट्र में उसको उतारा बोलते हैं, जो लैंड का रिकॉर्ड होता है जमीन का, वो दिखाया और मेरे से 5 लाख रुपया टोकन लिया। तो मैंने उसको टोकन दे दिया। उसने कहा कि ये आदमी जो मालिक है मुंबई में रहता है, टोकन आप दे दो, बाद में आपकी मीटिंग कराऊंगा उनसे। मैंने टोकन देने के बाद जब रिकॉर्ड चेक करने में गया तो वो जमीन के रिकॉर्ड पे लिखा था गुरचरण सिंह।
तो मेरे, मुझे लगा कोई हमारा सरदार बंधु होगा, उसकी लैंड होगी, इसलिए मैंने दे दिया टोकन। लेकिन जब रिकॉर्ड चेक किया उसने, तो हमारे यहाँ पे गायरान जो जगह होती है उसको महाराष्ट्र में गुरचरण बोलते हैं। इस बंदे ने उसको सिंह जोड़ दिया और वो गुरचरण सिंह कर दिया। अगर ये टेक्नोलॉजी से उस वक्त ये सारा लिंक हुआ होता तो कोई गुरचरण सिंह नहीं बना पाता। ये फायदा है ये टेक्नोलॉजी का। और अजय जी ने यहाँ पे बात की नेशनल हाईवे की। कोई भी सरकारी प्रोजेक्ट जब बनता है, नेशनल हाईवे हो, रेल हो, स्टेट हाईवे हो, उसमें एक और बड़ी दिक्कत आती है। ये 50 खेत अगर रहेंगे तो उसका एक ही सर्वे नंबर होता है, फिर उसमें कुछ बटा होता है, हमारे यहाँ पे उसको पैकी बोलते हैं, तो पता नहीं चलता है किसकी लैंड जा रही है। क्या आप लोग ऐसा कर सकते हो क्या स्टेट में? टेक्नोलॉजी तो हमने दी है, इसमें जो बटा है वो इस टेक्नोलॉजी से जोड़ के ऑलरेडी किसकी लैंड जा रही है ये अगर पता हो जाएगा तो ये जो झगड़े होते हैं लैंड के, ये बिल्कुल नहीं होंगे। जैसे प्रधानमंत्री हमारे हमेशा कहते हैं कि ये सब लोगों तक जाना चाहिए। टेक्नोलॉजी क्यों आई? क्योंकि किसी के साथ भेदभाव ना हो। अगर हम मैनुअली करते जाएंगे तो कोई मेरे पास से आया, मंत्री के रेफरेंस से आया है, तो चलो इसका पहले काम करो। ये टेक्नोलॉजी से सबको समान न्याय देने का काम हमारे प्रधानमंत्री जी के मार्गदर्शन में, हमारे मंत्री Giriraj Singh जी के नेतृत्व में अभी हमारे मंत्रालय के माध्यम से हो रहा है। तो आप इस तरह से अगर करोगे तो निश्चित तौर पर आने वाले दिनों में कोई भी सरकारी प्रोजेक्ट हो, उसको लैंड एक्विजिशन के लिए कोई दिक्कत ना आएगी, ना किसानों में आएगी। आप आज ये मत समझिए ये सम्मान आपका हुआ है, जरूर आपका हुआ है, लेकिन मैं ये समझता हूं कि देश के हर एक किसान का ये सम्मान है, क्योंकि हमारा किसान कितने दिन इस तरह से हमारे किसी ऑफिस में जाएगा, चक्कर काटेगा। अब ये सारे चक्कर बंद होने वाले हैं। यही सोच प्रधानमंत्री जी की है कि सामान्य से सामान्य आदमी के पास टेक्नोलॉजी के माध्यम से डायरेक्ट उसको किस तरह से हम लोग बेनिफिट दे पाए, यही प्रयास हमारे मंत्रालय का, हमारे मंत्री जी के नेतृत्व में निश्चित तौर पर हो रहा है। मैं एक बैंक का चेयरमैन भी रह चुका हूं। मुझे एक अनुभव ऐसा आया, एक ही आदमी ने एक ही लैंड के ऊपर दो बैंक से लोन लिया। अभी ये बैंक को लिंक किया, इसलिए आने वाले दिनों में ये नहीं होगा। वो तो लोन लिया दोनों बैंक से, अभी दोनों बैंक झगड़ रहे हैं ये जगह किसके पास जाएगा, क्योंकि मॉर्गेज दोनों को एक ही लैंड कर दी, वो तो छूट गया, केस चलेगा, कब तक चलेगा कुछ पता नहीं। लेकिन इसको बैंक से लिंक करने से ये फायदा होगा कि अभी कोई भी आदमी एक ही लैंड दो बैंक को मॉर्गेज नहीं कर पाएगा। ये निश्चित तौर पर अपने आप में एक आसान तरीका बैंक से लोन लेने का भी और पारदर्शिता का भी होगा, ये मैं कहूंगा तो गलत नहीं होगा। और आगे चल के बैंक में अगर लोन हम लोग मांगते हैं तो इसको वेरीफाई करा के लाओ, या फिर इसको फिर तहसील ऑफिस में भेजो, इसकी सत्यता, इसकी सत्यता को ये करके लेके आओ, तो वो भी करने की जरूरत नहीं होगी कि उसको एक क्लिक में बैंक में भी पता चलेगा कि ये इसी की प्रॉपर्टी है और ये प्रॉपर्टी उसी के ऊपर ये लोन ले रहा है, तो इसमें कोई गड़बड़ी भी नहीं होगी। इसलिए इसका बहुत बड़ा फायदा हमारे किसानों को इस क्षेत्र में होगा, ऐसा मैं यहां से जरूर कहूंगा। हमारे आज का जो प्रोग्राम है ये हमारे भारत के धरती का आज बड़े परिवर्तन की गवाह बन रही है, इसलिए परिवर्तन भारत के नागरिकों का सम्मान का परिवर्तन हो रहा है, ऐसा मैं कहूंगा तो ये गलत नहीं होगा। लेकिन टेक्नोलॉजी हमारे मंत्रालय के माध्यम से मिली, ऐसी दुनिया में कोई भी टेक्नोलॉजी नहीं है कि जो बिना इंसान के मेहनत करे आगे बढ़े। हमारी टेक्नोलॉजी, हमारी भी मेहनत, आपकी भी मेहनत, ये मेहनत से प्रधानमंत्री जी की जी सोच है कि किसानों का सम्मान इससे किस तरह से बढ़े और हमारा किसान किस तरह से सुरक्षित हो, इसके लिए हम लोग अगर योगदान देंगे तो निश्चित तौर पर वो बहुत बड़ा कदम होगा। आज ये कार्यक्रम के माध्यम से मैं ये जरूर कहूंगा कि पहले अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत की बातों को गंभीरता से नहीं लिया जाता था, लेकिन आज जब से मोदी जी के नेतृत्व में भारत में सरकार बनी है तो हिंदुस्तान बोलता है तो सारी दुनिया आज कान खोलकर सुनती है।
ये, ये जो हुआ है ये इसलिए हुआ है कि हमारे प्रधानमंत्री कहते हैं हमेशा कि सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और अब सबका प्रयास। हम अगर सब प्रयास करेंगे तो मैं ये दावे के साथ कहता हूं कि भारत आत्मनिर्भरता की ओर बढ़ रहा है, बल्कि बन रहा है। लेकिन ये मैं दावे के साथ कहूंगा कि इसी तरह से हम हर एक क्षेत्र में अगर काम करेंगे तो एक दिन भारत तो आत्मनिर्भर बनेगा है, लेकिन दुनिया भारत के ऊपर निर्भर रहेगी। इस तरह से हमारे प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में काम होगा, ये मैं कहूंगा तो ये गलत नहीं होगा। मैं फिर से एक बार आप सभी को बहुत बहुत बधाई देता हूं और आज जिनको सम्मान, आज जिनका सम्मान हो रहा है और जो पाइपलाइन में है 504 जिले और जो पाइपलाइन में नहीं है, इनसे प्रेरणा लेके आप भी इस तरह से काम करें कि आपके राज्यों में भी इसी का फायदा आपको हो, किसानों को फायदा हो। मैं एक बात जरूर यहाँ पे कहूँगा जाते जाते कि आ, अभी मंत्रिपरिषद की बैठक हुई थी, उसमें प्रधानमंत्री जी ने SVAMITVA योजना का जिक्र किया था। ये SVAMITVA योजना प्रॉपर्टी कार्ड देने से किसानों के जीवन में क्या बदलाव आया है, गांव के आबादी वाले, आबादी में रहने वाले लोगों को प्रॉपर्टी कार्ड देने से उनके जीवन में क्या बदलाव आया है, हम लोग देख रहे हैं। मेरे गांव के पड़ोस में एक गांव है, एलकुंदे करके गांव है मेरे डिस्ट्रिक्ट में, महाराष्ट्र में, थाने डिस्ट्रिक्ट में। वहां पे बलिराम गदलिया मानेरकर करके एक किसान है, उसको SVAMITVA योजना के माध्यम से प्रॉपर्टी कार्ड मिला और उसको 60 लाख रुपया वो प्रॉपर्टी कार्ड के ऊपर लोन मिला। अपने देश में इतना लोन पाने वाला ये पहला किसान है और 60 महीने का अवधि उसको बैंक ने दिया है। अगर उसके पास प्रॉपर्टी कार्ड नहीं होता तो उसकी, उसको लोन नहीं मिलता। इसका मतलब ऐसा है कि उसकी पोजीशन बनाने का काम ये SVAMITVA योजना के माध्यम से हुआ है। आज का ये सब्जेक्ट नहीं है, फिर भी आप सारे राजस्व के अधिकारी हैं, कलेक्टर यहाँ पे है, आप लोग अगर इसको गंभीरता से लेंगे तो प्रधानमंत्री जी ने अभी हमें सुझाव दिया है कि क्या हर एक राज्यों में, हर एक गांव में ये प्रॉपर्टी कार्ड बांटने का प्रोग्राम रख के वहां पे बैंकों को बुला के अगर कोई किसान लोन लेना चाहता है तो वहीं पे जगह पे उसको लोन देने की व्यवस्था हो सकती है क्या? आप इसके बारे में जरूर सोच के प्रधानमंत्री जी के सोच को आप अगर आगे बढ़ाएंगे तो निश्चित तौर पर ये क्षेत्र में भी किसानों के जीवन में क्रांति लाने में हम लोग सफल होंगे, ऐसा मैं कहूंगा तो गलत नहीं होगा। फिर से एक बार आप सभी को बहुत बहुत बधाई देता हूं और मेरे दो शब्द समाप्त करता हूं। जय हिंद, जय भारत।